हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त विजय और सबसे पहले आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं कल के एग्ज़ाम के लिए। जी हां दोस्तों, इस दो महीनों में हमने बहुत तैयारी करी है, तो जितनी मेहनत करी है उसका एक भी हिस्सा जाया नहीं जाना चाहिए। बहुत ही संजीदगी से, बहुत ही धीरजता के साथ, बहुत ही गंभीरता के साथ और बहुत ही सटीकता के साथ जवाब दीजिएगा। मुझे पूरी उम्मीद है, पूरा विश्वास है कि आप लोग वैसा ही करेंगे। बिल्कुल कोलाहल से दूर रहिए और अपने पास जितना स्टडी मटेरियल है और जितना आप पढ़े हैं उतना कवर कर लीजिए, रिवाइज़ कर लीजिए और नया पढ़ने की कोशिश मत करिए। खास चीज़ें मैं आपको थोड़ी सी बता देना चाहता हूँ। जैसे बहुत सारी चीज़ें 25 से 30 प्रतिशत सवाल उनमें से आते हैं जिनमें अपडेशन हुआ है, जिनमें थोड़ा सा चेंजेस आया है, कोई पॉलिसी में चेंज आया है, कोई परसेंटेज में चेंज आया है, कोई अमाउंट में चेंज आया है, इनमें आता है। और 30 से 40 सवाल पुराने आधार स्तंभ आते हैं जो कभी बदले नहीं हैं और बदले नहीं जा सकते, इनमें आते हैं। और बाकी 30 से 40 परसेंट आपके इंटरनल सर्कुलर से आएंगे। तो बहुत सारी तैयारी हो चुकी है। अभी आपको निर्णय लेने की क्षमता बढ़ानी है कि कौन सा सही हो सकता है, क्वेश्चन को कैसे पढ़ा जाता है, क्वेश्चन को किस तरीके से देखा जाता है, क्वेश्चन के लिखने पढ़ने से उसका मनसा समझ में जाना चाहिए कि वो चाहता क्या है जो आईबीपीएस। तो इस तरह की ट्रिक्स पर आप वर्कआउट करिए, जितना ज़्यादा हो सके एमसीक्यूज़ हल करिए, उलझे मत रहिए, तर्क वितर्क में उलझे मत रहिए। आप एक्चुअल में प्रॉब्लम यही है कि हम कम समय में तैयारी करते हैं और बहुत सारे कन्फ्यूज़न में आ जाते हैं। मैं बता दे रहा हूँ, 25 परसेंट सवाल उनमें से आएंगे जिनमें अपडेशन हुआ है, चेंजेस हुए हैं, और 40 से 50 प्रतिशत सवाल जो पुराने हैं और 30 से जो 35 परसेंट जो हैं वो आएंगे आपके इंटरनल सर्कुलर से आएंगे। तो सबकी तैयारी उम्दा हुई है। मैं सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं। और अभी बिल्कुल आप अपने जिस इष्ट देवता को मानते हैं, जिनसे ऊर्जा का संचार करना चाहते हैं, उनसे मान के आप बहुत अच्छे तरीके से स्वस्थ मन से, पूरी नींद के साथ और बेहतरीन एक संकल्प के साथ, एक ऊर्जा के साथ, एक उत्साह के साथ, एक उमंग के साथ, एक तरंग के साथ और प्रमोशन के रंग के साथ एग्ज़ाम देने जाइए, सफलता ज़रूर मिलेगी। सिर्फ तीन सूत्र है ये सफलता पाने के लिए। मैं भी इतना मेहनत किया हूँ आपको, क्योंकि ये जो है मेहनत इसलिए किया है गया है क्योंकि आप, मेरा एक ही उद्देश्य है आपको सफल होना। आप एग्ज़ाम में सफल हो जाइए, टॉप लिस्ट में आइए और बहुत अच्छा लगेगा, मुझे गौरवान्वित महसूस होगा। तीन सूत्र है साहब, खुद से वादा, मेहनत ज़्यादा, मजबूत इरादा। खुद से वादा, मेहनत ज़्यादा, मजबूत इरादा। मैं कितना मेहनत किया हूँ ये फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप कितना मेहनत कर रहे हैं ये ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। जी हाँ, तो आप बहुत मेहनत करिए और कल मैं आपके चेहरों पे उत्साह देखना चाहता हूँ, उमंग देखना चाहता हूँ, एक नया तरंग देखना चाहता हूँ, एक नई खुशी देखना चाहता हूँ और प्रमोशन के रंग देखना चाहता हूँ। इन पंक्तियों से आपको शुभकामनाएं देता हूँ कि मेहनत करते जाइए, मेहनत का फल कल मिलेगा। मेहनत करते जाइए, मेहनत का फल कल मिलेगा और आज नहीं तो कल ज़रूर मिलेगा। और जितना गहरा कुआं होगा उतना ही मीठा जल मिलेगा।
और बैंकिंग के कठिन प्रश्नों का भी बैंकिंग से ही हल मिलेगा। मेहनत करते जाइए, मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। आज नहीं, मेहनत का फल कल मिलेगा और बैंकिंग के कठिन प्रश्नों का बैंकिंग से ही हल मिलेगा। हम सभी साथी एक साथ तैयार किए, मेरा साथ आप लोगों के साथ रहा। मैं इंटरव्यू तक आपके साथ में रहूँगा, हमेशा आपके साथ में हूँ। मुझे अपना मानने के लिए, मेरे चैनल में साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार पुनः आपके इस आने वाले भविष्य के एग्ज़ाम के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूँ। इस बीच कल तक भी आपको किसी का डाउट हो, क्लियर हो तो मैं उसका जवाब ले सकता हूँ। आप सभी को पुनः धन्यवाद। नमस्कार, thank you, सब खैर।